यह खड़क्याला बस टॉप और मुझे यहां पर मिर चुका है धीरज और यह धीरज यह खड़क्याला का सबसे ख़तर नाग बंदा है तेरा नाम क्या है? मनोजकुमार और धीरजमार धीरजमान तो यहां तक मैं कैसे पहुंचा जर्नी करते हैं तीसा चुरा के कहावत मुशूर है के रिक छटा पर चुराई ना चटा मतलब की एक रिच से शायद आप बच सकते हैं पर चुराई की पकट से नहीं आप लोग बेट करें होंगे खजयार वाले ब्लोग का खजयार वाले ब्लोग का अभी नहीं आएगा क्योंकि वह प्लाइन सब्स हो गया है और वह खजयार वाले ब्लोग शायद से अब जुलाई पर जब कोलेज लगे उसके बाद ही आएगा आख बहुत पर डूह जा रहा हूं घर मेरे गाय एंगरी और अब अदिशान गाध चमबा में पड़ रहा हूं अभी और अब बशाद करते हम उसके बाद चलते हैं घर कीओं च्छत पर बशाद कर रहा हूं ग्यारा वजे से एक बज गया है अब आप गया है आज वरना इस टाइम यहां पर बैठना बड़ा मुश्किल होता है यहां से लोकेशन काफी प्यारी है बट गर्मी ही गर्मी यह बन रहा है निव मैडिकल कॉलेज यहां से नचा रहे तो बहुत ही अच्छे आते हैं बट गर्मी गर्मी एक ही प्रॉब्लम है गर्मी गाइज अभी चलते हैं लोक लगाते हैं अभी बैठ चुका हूं बस मैं और अभी यहां से है चार पांच घंटे का सफर अभी दिखाते हैं आपको बढ़िया बढ़िया व्यूग बैक्राउंड में बज रहा है मुजिक सो मैं कर रहा हूं वाइस ओवर अभी त्युक्त है वी त्युक्त है अभी 25% सफर अभी तैक है सो अभी हमें सुनला, सो यह है सुनला की मार्केट, चोटी सी, सो अभी यहां से लगेंगे करीबन 3-4 घंटे, सो उसके बाद, अभी सलोनी आएगा, डियूर आएगा, उसके बाद आएगी हिंगरी, 5 घंटे सफर करने के बाद, मैं पहुंचने वाला हूं अभी डेस्टिनेशन पर, तो अभी मैं रोड से करीबन 50% उपर आ गया हूं, रोड से लगते हैं करीबन 25-30 मिनिट लगते हैं, गाउं के लिए, तो वैसे तो सड़क है यहां पर लिफ्ट वकेरा नहीं होती, बादली चलना पड़ता है, तो अभी यहां महोल तो चंबा से काफी डिफरेंट है, पहाडी एरिया और उपर आप देख सकते हो, काफी जंगल ही जंगल है, फिलाल तो आपको दिखा दूं की, जंगल है, तो यहां का इन्वाइरमेंट काफी अच्छा है, ठंटक बरा है, तो अभी पुल मिलाखर के, तीस एक चुटिया है तो देख तीस एक चुटियों में आपको बड़िये बड़िये वीडियो दिखाता रहूंगा और अलाल पढ़ते हैं आगे पांच गंटे सफर करने के बाद अभी यहां करके काफी सुकून मिल रहा है ठंडक भरा अनवाय मैठ है यहां का और काफी मस्त वारी वाइब आ रही है सो मैंने आपके लिए अ सोचा था कि थोड़ा डिवेयरंट करूंगा धस के अंदर ही कुछ डिप्रेंट करूंगा बाट थे वो इक हर के दिखाएंगे जब वापस जाएंगे यहां से सुगाइज यह है वाटर का नैच्रल रिसोर्स तो अभी तो इसकी हालत कुछ ऐसी है इसमें घास डाला हुआ है ताकि यह जाली का काम करें तो यह ऐसा कुछ बना दिया है पहले यहां पर हुआ करता था चावारा हाइट पर और यहां से पानी जाने लगा नीच्चे रिस जमीन में रिस गया तो पानी के लिए सी थुड़ा और गहरा खोदना पड़ा तब इसकी शेव दोड़ी अभी बिगड चुकी है फिलाल लाला की जाके बढ़िया ही बोने बारा यह भी और रास्ते में हुई है प्लांटेशन यह लगे हैं देवदार के पौधे और यह ट्री गार्ड किसी ने दिया है गिरा तो अभी इसको उठाते हैं और इसको इसपे लगाते हैं तो यह हमने लगा दिया इस पर यह उड़ गया है हवा हवा से उड़ रहे हैं शाहिद यह सेंटर वारा सूप गया है वेल्कुल थोड़ा बड़ाला ओँ था शाहिद बाकी यह वारी लग चुके हैं अब बहुत कुछ दिखाना बाकी है इसमें कंटेंट ही कंटेंट मैं पहुंच चुका हूं जहां तक यह रोड आती है यह खड़क्याला बस टॉप और मुझे यहां पर मिर चुका है और यह देरज यह खड़क्याला का सबसे खतरना कुंदा है कुछ थेरा नाम क्या है क्या मनोच-कुमार मनोच-कमार और दिरजमान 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 की बाइक है दिरिज मान की बाइक दिरिज मान चला के दिखाएंगे चला चला हम पहुंच चुके हैं दिरिज के बस्टॉप पे जहां पे सड़का एंड होता है और यहां से हम जाएंगे अब कुम्डा तो भी दीरिज के पास पहुंदिया है और दीरिज मेरा ब्लोग शुट कर रहा है तो दीरिज ठीक मरी है वीडियो ठीक है तो भी चलते हैं फिलाल आगे बाइश वाइश फानली पहुंच चुका हूं अपने गाउं काफी बड़ा गाउं है लगवग 40-50 परिवार यहां पे रहते हैं तो यह है अपना गाउं यह दिख रहे हैं यहां से आधा आधा पनली साइड है आधा उप्रवाइड साइड है तो यहां से आगे की वीडियो आपको दिखेगी नेक्स ब्लोग में तो आप यहां तक बने रहें थैंक्यू तक लिए टेक केर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्यू सो मच्च आपक्यो